आज हम बनाने वाले हैं sabudana kheer. Sabudana kheer खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। नवरात्रि स्पेशल चल रहा है तो आज हम कुछ मीठा बनाते हैं। नवरात्रि के दिनों में व्रत में जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप sabudana kheer बनाकर खा सकते हैं। और sabudana kheer बनाने में 10 से 15 मिनट ही हमको लगते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनी, Soni Food Style में आपको बहुत बहुत स्वागत है। sabudana kheer बनाने के लिए यहाँ मैंने 3/4 कप sabudana लिया है, यानी कि सागो लिया है। ये 1 कप है, इसका मैंने थोड़ा सा कम यानी कि 3/4 कप लिया है। अब हम इसे अच्छे से 2 से 3 बार धो लेंगे और उसके बाद 1 घंटे के लिए इसे हम भिगो के रख देंगे। ये मैंने अच्छे से धो लिया है। अब हम 1 घंटे के लिए इसे भिगो के रख देंगे, इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं भिगोना है। देखिए 1 घंटे बाद मैंने चेक किया है, इसके दाने बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और बिल्कुल खिले खिले हैं, ये मैश ही नहीं हुआ है। अब हम इसे छान लेते हैं एक छलनी से। देखिए इसका एक एक दाना खिला हुआ है, बिल्कुल भी ये चिपचिपे नहीं है। अब हम इसे बना लेंगे। यहाँ मैंने 1 लीटर दूध लिया है और उसको मैंने उबलने के लिए रख दिया है। इसमें मैंने कुछ केसर के धागे डाल दिए हैं। केसर के धागे बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है या आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप केवड़ा एसेंस या रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं। केसर के धागे डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और बहुत ही प्यारा कलर भी आएगा। तो 2 से 3 मिनट इसको अच्छे से पका लेना है। 2 से 3 मिनट हो गए हैं। अब हमने जो sabudana भिगो के रखा था उसे हम डाल देते हैं। sabudana डालने के बाद हमें 5 से 7 मिनट इसको अच्छे से चलाते हुए ही पकाना है, इसको छोड़ना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो ये नीचे लग जाएगी और Kher हमारी बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। तो चलिए 5 से 7 मिनट मैंने इसको अच्छे से चलाते हुए पका लिया है। अब मैंने यहाँ 1/4 कप मिल्क पाउडर लिया है। मिल्क पाउडर से बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा, कई गुना इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। अगर आपके पास मावा है तो आप 50 ग्राम इसमें मावा भी डाल सकते हैं, लेकिन मावा बनाने में बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ मिल्क पाउडर डाला है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसमें 3 से 4 बड़े चम्मच काजू बादाम का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल रही हूँ। तो कटे हुए मैंने यहाँ काजू बादाम और पिस्ता लिया है, उसे हम डाल देते हैं। आप अपनी पसंद के यहाँ ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं।
इसको और भी टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। तो चलिए अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं और इसे चलाते हुए हमें पकाना है। अब मैंने यहाँ आधा कप चीनी ली है। आप चीनी अपने हिसाब से ले सकते हैं, जैसा आप मीठा पसंद करते हैं। ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ी ज़्यादा कर सकते हैं इसकी क्वांटिटी, अगर कम है तो आप कम पसंद डाल सकते हैं। चीनी डालने के बाद ये हल्का सा पतला हो जाएगा, तो हम 4 से 5 मिनट इसको अच्छे से पकाएंगे। 4 से 5 मिनट अच्छे से पकाने के बाद हम इसे फ्रिज में रखेंगे। ज़्यादा हम इसको गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि फ्रिज में रखने के बाद ये ठंडा होने के बाद थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी एकदम बढ़िया है, बिल्कुल परफेक्ट इसकी कंसिस्टेंसी है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा करने के लिए 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। 2 घंटे बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ठंडी हो गई है ये खीर। और अब हम इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लेंगे। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं। ये खीर ठंडी होने के बाद बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। खीर बनकर बिल्कुल तैयार है, अच्छे से बिल्कुल ठंडी हो गई है। आप इसे ठंडा ठंडा खा सकते हैं। अगर आपको गर्म पसंद है तो आप गर्म भी खा सकते हैं। और इसको बना के ज़रूर देखिए। आप इसे बनाइए, खाइए और प्लीज़ प्लीज़ मेरे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। मुझे कमेंट करके बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और इसको अच्छे से शेयर भी कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए आप भी बनाइए, खाइए, अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching, happy Navratri.